Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं NewsLIVE में। दोस्तों बात करें तो बाहुबली Mukhtar Ansari के बेटे Abbas Ansari मऊ से विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए नामांकन कर दिया है। तो आज हम जानेंगे कि आखिरकार उनके पास कितनी की संपत्ति है। जी हाँ, बात करें तो Mukhtar Ansari के बेटे Abbas Ansari के लिए आखिरकार Mukhtar ने मऊ सदर का सियासी मैदान छोड़ दिया है। पिता की विरासत को संभालने के लिए उतरे अब्बास सोमवार को नामांकन दाखिल कर चुके हैं। सुभाषपा के प्रत्याशी के रूप में सदर विधानसभा में डेरा डाल चुके हैं। अब्बास द्वारा दिए गए शपथ पत्र में शस्त्रों के शौकीन होने सहित करोड़ों के मालिक होने की जानकारी दी है। उन पर पांच मुकदमे भी दर्ज हैं। पूर्वांचल की चर्चित विधानसभा तीन सौ छप्पन में मऊ सदर पर विधायक Mukhtar Ansari ने सदर विधानसभा का मैदान बेटे Abbas Ansari के लिए छोड़ दिया है। पिता की विरासत संभालने के लिए Abbas Ansari सोमवार को नामांकन दाखिल कर दमदारी दिखा चुके हैं। सोमवार को उन्होंने अपना नामांकन सुभाषपा से दाखिल किया है। अब्बास करोड़पति और हथियारों के शौकीन हैं। शपथ पत्र में दिए गए विवरण के अनुसार Abbas Ansari के पास कुल आठ करोड़ की चल अचल संपत्ति है। इसमें से बारह पॉइंट पचास लाख के गहने हैं। वह विभिन्न शस्त्रों के शौकीन भी हैं। इसके साथ ही फोर्ड एंडेवर चार पहिया वाहन भी है। अब्बास पर कुल पांच मुकदमे दर्ज हैं। इसमें दिल्ली से जारी खिलाड़ी वर्ग के आर्म्स लाइसेंस पर मुकदमा, मां द्वारा बचपन में ली गई जमीन आदि के मुकदमे हैं। इसके साथ ही चार करोड़ की अचल संपत्ति, तीन पॉइंट पचास करोड़ के वाणिज्यिक भवन है। अब उनके नामांकन दाखिल करने के बाद राजनीति परिदृश्य बदला नजर आ रहा है। अब Mukhtar Ansari के बेटे के अलावा भाजपा से अशोक सिंह, बसपा से भीमराज भर, कांग्रेस से माधवेंद्र सिंह मैदान में हैं। ऐसे में अब लड़ाई काफी दिलचस्प हो गई है। Mukhtar के न लड़ने से ऊंट किस करवट बैठेगा, यह अभी कहना जल्दबाजी होगा। बता दें कि दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में बसपा से Mukhtar Ansari ने तीन सौ छप्पन में मऊ सदर विधानसभा से चुनाव लड़ा था, तो उनके बड़े बेटे Abbas Ansari ने बसपा से घोसी विधानसभा से चुनाव लड़ा था। वहीं बात करें तो Abbas Ansari दो हज़ार सत्रह में भी चुनाव लड़ चुके हैं। बिहार के राज्यपाल फागू चौहान की परंपरागत सीट पर पहली बार Mukhtar घराने ने मजबूत दस्तक दी थी। इस चुनाव में बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी Abbas Ansari इक्यासी हजार दो सौ पंचानवे मत पाकर दूसरे स्थान पर रहे, तो वहीं इस चुनाव में भाजपा के प्रत्याशी फागू चौहान को अट्ठासी हजार दो सौ अंठानवे वोट पाकर जीत हासिल किए थे। इस बार घोसी विधानसभा सीट पर भाजपा से सपा में आए मंत्री दारा सिंह चुनाव लड़ रहे हैं, तो पिछले विधानसभा चुनाव में मजबूत दस्तक देने व दूसरे नंबर पर रहने वाले अब्बास को इस बार टिकट नहीं मिला। इधर सदर सीट से विधायक Mukhtar Ansari लगातार पांच जीत दर्ज कर चुके हैं। छठवीं बार सुभाषपा के बैनर तले उनके बेटे मैदान में उतर चुके हैं। यह पहला मौका होगा जब Mukhtar Ansari सदर विधानसभा से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। न्यूज रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.